गुड मॉर्निंग गाइज, आज है 18 September और हम लोग डिस्कस करने वाले एक एडिटोरियल, बहुत ही शानदार एडिटोरियल है। एडिटोरियल का टाइटल है टेस्टिंग टाइम्स, मतलब अब समय आ गया है कि परीक्षण किया जाए, जांच पड़ताल की जाए, चेक किया जाए। सब टाइटल से आपको क्लियर हो जाएगा कि किस बारे में बात कर रहा है ये। ये देखिए, अगस्त फॉरेन ट्रेड, कि अगस्त का जो फॉरेन ट्रेड है, विदेश व्यापार है, ठीक है, नंबर, उसके जो आंकड़े हैं, नंबर्स आर बरीसम, कैसे हैं वो, बरीसम है मतलब चिंताजनक हैं। येट फिर भी होल्ड सम होप, कि फिर भी कुछ ना कुछ होप बनी हुई है। क्या बनी हुई है? होप, कुछ उम्मीद रखी जा सकती है कि अब अच्छा होने वाला है। हालांकि अगस्त के जो आंकड़े आए हुए हैं वो बहुत ही चिंताजनक हैं, जिससे कि हमें हमारा जो व्यापार है, व्यापार है वो थोड़ा सा गड़बड़ाया हुआ है, ठीक है। तो हमारा एक्सपोर्ट ज़्यादा हो नहीं पा रहा है और इम्पोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं, तो नुकसानदायक ही हर एक पर्सपेक्टिव से, ठीक है। तो ये क्या है, एडिटोरियल का टाइटल था, सब टाइटल था। अब मैं पहले बुक ऐप को क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको ये पता चले कि इस तरह की बुक ऐप एग्जाम में कितनी पूछी जाती है। अगर मैं बात करूँ फर्स्ट वर्ड की, एक है श्रिंक। श्रिंक का मतलब होता है सिकुड़ना, यानी कि डिक्रीज इन साइज, यानी किसी भी चीज़ में कमी होना, हम ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है एक्स्ट्रापोलेशन। एक्स्ट्रापोलेशन का मतलब है एस्टिमेटिंग, यानी अनुमान लगाना, और कंक्लूडिंग यानी कि निष्कर्ष निकालना समथिंग, किसी भी चीज़ का, ठीक है, यानी अनुमान लगाना। टर्मोइल का मतलब उथल पुथल बोल सकते हो, हलचल बोल सकते हो, डिस्टर्बेंस बोल सकते हो, अपहीवल भी बोल सकते हो। बहुत अच्छा वर्ड है और बहुत बार पूछा गया है। Begin to feel the heat का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ का काउंटर करने का, काउंटर करो अनकंफर्टेबल सिचुएशन में, किसी भी सामना करो, काउंटर का मतलब यहाँ पे सामना करने से है, ठीक है। इंटेंजिबल का मतलब गैर महसूस, यानी कि जिस चीज़ को हम महसूस नहीं कर पाए। एग्जाम्पल के तौर पर देखिए कि असेट्स डेट आर सेलेबल, कि कोई असेट है जिसको हम सेल तो कर सकते हैं, दो नॉट मटेरियल और फिजिकल, लेकिन वो मटेरियल भी नहीं है, फिजिकल भी नहीं है, इसको टच नहीं कर सकते, डेट इज कॉल्ड इंटेंजिबल, ठीक है। एक्सेबरेट बहुत बार पूछा गया है, ये वाला वर्ड इंपॉर्टेंट वर्ड है, खराब करना, मेक वर्स, ठीक है। और हाँ, इसकी पीडीएफ ना आप टेलीग्राम चैनल से ले सकते हो, उसका लिंक मैंने नीचे दे दिया आपको, ठीक है। एस्केलेट का मतलब होता है तीव्र करना या फिर बढ़ाना, तीव्र, ठीक है, ऐसा बोल सकते हैं आप। इंक्रीज इन एक्सटेंट और इंटेंसिटी भी बोल सकते हैं आप। ओमेन का मतलब नक्श, निशान होता है, लक्षण होता है, इंडिकेट, ऑगर, ये सारे सारे क्या है, सिनोनिम है इसके। गैम्बिट का मतलब जुआ होता है, पहला पद या प्लॉय, स्ट्रेटजी हम बोल सकते हो, स्ट्रेटजी इसको बनाते हैं ना, वो वाली चीज़। ल्यूक्रेट का मतलब होता, ल्यूक्रेट का मतलब होता है लाभप्रद, ठीक है, या लाभकर या मनी मेकिंग या रिम्यूनरेटिव आप बोल सकते हो, ठीक है। स्टिकी का मतलब होता है अस्थिर चित्त, यानी कि हार्ड टू डील विद, यानी कि जो डील ना कर सके जल्दी से या उस पर हम काम नहीं कर सकें। अपस्टिक का मतलब होता है स्मॉल इंक्रीज, थोड़ा सा बढ़ना या थोड़ा सा फ़ायदा होना, ऐसा कुछ भी बोला जा सकता है बिजनेस के फॉर्म में, ठीक है। बिजनेस वाले फॉर्म में ही आता है ज़्यादातर इस तरह के वर्ड, ठीक है। तो ये थे वर्ड आज के, कैसे लगे ज़रूर मुझे बताएं। एक बार आप कर सकते हैं लाइक शेयर, ठीक है, लाइक शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब भी कर सकते हो वीडियो अगर अच्छी लग रही हो। अगर कोई बदलाव चाहते हो तो मुझे ज़रूर बताएं। एक क्वेश्चन मैंने इंप्रूवमेंट का लिया हुआ है क्योंकि आज थोड़ा समय कम है इसीलिए मैं जल्दी कर रहा हूँ। ये लिखा है स्ट्रेंजर गुड स्टूड है quietly for a moment, for the moment, for the भी नहीं है, फॉर फ्यू मोमेंट्स है। एक्चुअली इसमें बताना है इम्प्रूवमेंट क्या हो सकता है। फॉर मोमेंट्स है, फॉर द मोमेंट्स है, नो इम्प्रूवमेंट रिक्वायर्ड है या फॉर आ मोमेंट्स है। तो इन चारों में से बताना है कौन सा ऑप्शन एकदम परफेक्ट है। देखिए एक वर्ड होता है फॉर आ मोमेंट, इसका मतलब होता है थोड़ा समय, थोड़ा समय, फिर शॉर्ट टाइम बोल सकते हो आप, ठीक है, ये होता है शॉर्ट टाइम। अब देखिए स्ट्रेंजर का मतलब जो अनजान व्यक्ति हो और स्टूडेंट मतलब खड़ा हुआ था, क्वाइटली मतलब शांत एकदम, फॉर आ मोमेंट इस तरह से बोलना चाहिए, या थोड़ी देर वो खड़ा हुआ था, तो ठीक है। एग्जैक्टली जो मीनिंग इसका अगर मैं इंप्रूवमेंट में ले जाऊँ तो वो क्या होगा, फॉर आ मोमेंट होगा। सही फ्रेज बोल सकते हो आप, ठीक है, या सही वर्ड बोल सकते हो, वो आपका डी नंबर है या लास्ट है, ठीक है। तो ये आप इस तरह से कर सकते हैं और डेफिनेटली पेपर में फ़ायदा होने वाला है इन चीज़ों से। अब आते हैं हम सीधे सीधे एडिटोरियल पर। टेस्टिंग टाइम, अभी टेस्टिंग टाइम चल रहा है, ठीक है। पता ही है आपको अगस्त के जो फॉरेन ट्रेड नंबर्स थे वो बहुत ही चिंताजनक थे और अभी थोड़ी सी उम्मीद भी है, देखते हैं बेटर कुछ हो सकता है आगे या नहीं। पहले मैं सेंटेंस को हाईलाइट कर देता हूँ, ठीक है, और फिर मैं क्लॉज बाय क्लॉज एक्सप्लेन कर दूंगा। हमारा सेंटेंस थोड़ा सा बड़ा है लेकिन परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। यहाँ तक देखिए इन्होंने क्या बोला है, इन्होंने बोला है कि इंडियाज गुड, इंडिया का गुड्स का मतलब होता है सामान, एक्सपोर्ट का मतलब होता है बाहर भेजना, ठीक है। श्रैंक मतलब उसमें कमी आ गई है फॉर सेवेंथ कॉन्जिक्यूटिव टाइम, यानी कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि बाहर जो हम सामान बेच रहे हैं उसमें कमी आई खरीदने वालों की, उसमें सातवीं बार ऐसा हुआ है कॉन्जिक्यूटिव में लगातार कि उसमें श्रैंक आया है, यानी कि श्रिंक बोल सकते हैं फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, कमी आई है। The nine time in the eleventh month, यानी ग्यारह महीनों की अगर मैं बात करूँ तो ये नौवीं बार है इन अगस्त, ठीक है, अगस्त का अगर काउंट किया जाए तो वो नौवीं बार है। ऐसा हुआ है कि ग्यारह महीने में नौ बार श्रैंक आई है, कमी आई है। वाइल इंपोर्ट सर्ज, जबकि हम इंपोर्ट बढ़ा रहे हैं, to hit the highest level, ठीक है, मतलब हाईएस्ट लेवल को हिट कर चुका है वो, इतना इंपोर्ट करोगे तो जाहिर सी बात है हमारा पैसा बाहर जाएगा तो आए दिक्कत आएगी नहीं आएगी। सिंस मार्च दिस ईयर, यानी कि मार्च के महीने से लेकर के अब तक देखा जाए तो जो हमारा इंपोर्ट है वो बहुत बढ़ गया है, उसने हाई लेवल को हिट कर दिया। अच्छा, दूसरा सेंटेंस यहाँ से यहाँ तक है, तो इसको दो हो गए थे हाईलाइट, कोई बात नहीं, हम इसको भी एक्सप्लेन कर देते हैं। एट 58.6 बिलियन डॉलर, ये डॉलर के साइन है। इनबाउंड का मतलब जो अंदर की ओर आए, शिपमेंट्स मतलब जो सामान वगैरह हैं, ठीक है, जहाँ से आते हैं उसे शिपमेंट बोलते हैं। But still 55.2% below the last August level, कि उसमें भी थोड़ी सी अब क्या हुई है, कमी आई है, इसलिए थोड़ी उम्मीद है, यानी कि जो हम सामान खरीद रहे हैं इनबाउंड की बाहर अंदर की ओर, उसमें भी थोड़ी क्या है, कमी है। But exports fell by relatively steeper, अगर मैं बात करूं, हालांकि हम चीज़ें कम खरीदने स्टार्ट कर दिए हैं, ये अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन रिलेटिवली अगर देखा जाए एक्सपोर्ट जो हम बाहर सामान बेचते हैं उसमें स्टीपर मतलब तेज़ी से 6.9% की क्या आई है, ठीक है, फेल बाई मतलब गिर गया है वो, नहीं कम खरीद रहे हैं लोग बाहर जो है विदेश वाले लोग हमारा सामान, इससे क्या है हमें घाटा ही होगा, पैसा कम आएगा हमारे पास। Leading to twenty four point billion trade deficit the widest since October 2022, यानी अक्टूबर के 2022 की बात हो रही है, अक्टूबर 2022 से लेकर के ये सबसे बड़ा क्या है ट्रेड डिफिसिट, ट्रेड घाटा है। कितने का है, लगभग 24.2 बिलियन डॉलर का है, ठीक है, दो अक्टूबर 2022 से अब तक। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा इसमें अभी क्या हो गया है, घाटा चल रहा है हमारे देश के लिए, क्यों आमदनी नहीं है। आमदनी कब बढ़ती है, जब लोग हमारा, हमारा सामान खरीदते हैं। अब हमारा सामान खरीद ही नहीं रहे तो हम पैसा हमारे पास आएगा नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ समझने वाली बात है। Goods export are now down, goods export जो है वो डाउन हो चुका है 11.9% सो फार, सो फार मतलब अब तक, दिस ईयर इस साल। इंपोर्ट हैव ड्रॉप्ड, और जो इंपोर्ट है हम खरीद रहे हैं वो क्या है, वो भी गिरा है 12.1%, ठीक है। Services, services export for the last month, अगर जो हम सर्विस देते हैं, अगर पिछले महीने देखा जाए, विल बी नॉन लेटर, ठीक है। Services export for the month will be known later, मतलब सर्विसेज भी हम बाद में प्रोवाइड करा पा रहे हैं, मतलब बाद में आ रही है। But commerce, commerce ministry expert extrapolation, मतलब उनका जो अनुमान है, सजेस्ट या सजेस्ट करते हैं that the engine that has been resilient, हमारा जो इंजन है ना एक्सपोर्ट का इंपोर्ट का, वो रिजिलियंट है, लचीला है सो फार, ठीक है, कभी भी फ़ायदा हो सकता है, वो ये उम्मीद जताने की कोशिश करें through the global economy turmoil. तो क्या है कि टर्मॉइल का मतलब उथल पुथल, जैसे कि ग्लोबल इकोनॉमी में क्या चल रहा है, इकोनॉमिक में उथल पुथल चल रही है, डिस्टर्बेंस चल रहा है, इसलिए हमारे यहाँ भी क्या हो रहा है, डिस्टर्बेंस हो रहा है ज़्यादा से ज़्यादा। Is आल्सो बिगिनिंग शुरू हो चुका है टू फील द हीट, लेकिन हमें इन चीज़ों को ना फेस करना है। Beginning to feel the heat का मतलब है काउंटर करना किसी चीज़ को या फील करना या उसका सामना करना, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इन टर्मोइल का, इन डिस्टर्बेंस का क्या करना है, सामना करना है। क्लियर है। अब मैं नेक्स्ट सेंटेंस को हाईलाइट कर देता हूँ। इट मे बी पॉसिबल कि दो आ जाएँ, हाँ चलो एक ही सेंटेंस लिया हुआ मैंने। फॉर नाउ, अब तक देखा जाए 0.4% ड्रॉप एक्सपेक्टेड, जो ड्रॉप हो, जो हमने उम्मीद लगाई थी किसमें, in services export in August this minor, कि उसमें भी ड्रॉप आया कितना, 0.4% का। हम सर्विस देते हैं, हमें पैसा मिलता है, तो उसमें भी कमी आई है, हमारे लोग सर्विस भी कम ले रहे हैं, लेकिन इसमें क्या थोड़ा माइनर ड्रॉप है, ज़्यादा नहीं है। एंड विद इंटेंजिबल, इंटेंजिबल जिसको हम छू ना सकें लेकिन हम बेच सकें, जैसे कि सर्विस वगैरह है, ठीक है। इंपोर्ट आल्सो लाइकली ड्रॉपिंग, जो हमारी सर्विस ले रहे हैं वो इसमें भी क्या है, ड्रॉपिंग आई है एट द शार्प पेस, कि हम बाहर से जो सर्विस लेते हैं तो उसमें भी हमने कमी की, अगर हम बेच भी सर्विस कम दे पा रहे हैं तो हम ले भी कम रहे हैं। This will not exacerbate the trade balance yet, लेकिन ये चीज़ है ना कि हम कम सर्विस ले रहे हैं, एक्सेबरेट नहीं करेगी। एक्सेबरेट का मतलब किसी चीज़ को ख़राब करना, किसको, ट्रेड बैलेंस जो शीट है जिसमें मालूम पड़ता है कि हम बिजनेस जो कर रहे हैं तो पैसा, बिजनेस जैसे मान लीजिए बाहर सामान बेच रहे हैं तो हमें पैसा मिलता है, हम सर्विस दे रहे हैं तब भी पैसा मिलता है, सर्विस ले रहे हैं तो पैसा जाता है, सामान ले रहे हैं, क्या कहते हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं तब भी पैसा जाता है। तो इन चीज़ को बैलेंस करने के लिए सारी चीज़ें सही हो रही हैं अकॉर्डिंग टू मिनिस्ट्री, ठीक है। वो ये कह रहे हैं रिजिलियंट है लेकिन थोड़े दिन बाद सही हो जाएगा, ये कहना चाह रहे हैं वो। हालांकि हाउएवर का मतलब हालांकि श्रिंकिंग सर्विस एक्सपोर्ट, जो श्रिंक आया है, कमी आई है एक्सपोर्ट में सर्विसेज के, इम्प्लाई, वो इम्प्लाई मतलब दर्शाते हैं that their ability to bridge the goods trade benefit deficit that were up sharply last year. देखिए इन्होंने बोला है कि जो services, shrinking the services export, कि हम जो सर्विस हम बाहर प्रोवाइड कराते थे अब वो क्या है, थोड़ी सी उसमें कमी आई है। The ability to bridge, bridge मतलब गैप, ठीक है, गुड्स ट्रेड डिफिशिट, तो ये कहना क्या चाह रहे हैं कि एबिलिटी टू ब्रिज, ब्रिज मतलब gap, the goods trade deficit, जो ट्रेड का घाटा है, ठीक है, that were, that were up sharply last year, जो कि काफ़ी ज़्यादा था और हम सर्विसेज दे नहीं पा रहे थे, बिल भी रिस्ट्रिक्टेड, जो कि अब रिस्ट्रिक्टेड है, थोड़ा रुका हुआ है, ऐसा लग रहा है कि जो गैप है ना या फिर बिजनेस है हमारा सर्विसेज वाला, ठीक है, वो हो सकता है बेटर हो। दस इस प्रकार rising the possibility of the wider current account deficit, जो करंट अकाउंट डिफिसिट है वो बढ़ रहा है फ्रॉम दिस क्वार्टर, इस क्वार्टर में, लेकिन अभी भी वो बढ़ रहा है, ऐसा नहीं है कि वो कम हो रहा हो, क्योंकि करंट डिफिसिट अकाउंट का मतलब है कि हम ज़्यादा बिजनेस नहीं दे पा रहे हैं बाहर, ठीक है, ये चीज़ तो इस चीज़ को भी मैनेज करना है, तो धीरे धीरे वो मैनेज हो जाएगा, क्योंकि हमारी जो फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा है हमारे इकोनॉमी में, तो ज़रा सा भी चेंज आता है बाहर तो हमारे यहाँ भी उसका असर दिखता है।
विद ग्लोबल कमोडिटी, अगर मैं ग्लोबल कमोडिटी की बात करूँ, जो बाहर भेजते हैं सामान, उनका जो प्राइस है rising around 12% from June level, कि उसकी कीमत बढ़ चुकी, बढ़ चुकी है कितना परसेंट, 12%। कब से, जून से या जून लेवल से। To hit the 15 month high this month, कि इस महीने 15 महीनों में सबसे ज़्यादा महँगाई रही थी, ठीक है। प्रेशर ऑन द गुड्स, जो प्रेशर था, trade deficit likely to accelerated, क्योंकि लोग सामान नहीं खरीद रहे थे, इसे ट्रेड डिफिसिट बढ़ता जा रहा था, एस्केलेट मतलब तीव्र होता जा रहा था। स्पेशली एज ऑयल की बात करूँ, जेम्स की बात करूँ एंड ज्वेलरी की बात करूँ, इंपोर्ट हैव फॉलन। और क्या हुआ फिर हमने इन चीज़ों में, जैसे ऑयल है, जेम्स है, रत्न वगैरह, ज्वेलरी, इनको इंपोर्ट भी कम कर दिया, वो कम हो गया, ठीक है। <clears throat> Their export so far and their export so far, उसमें भी कमी आई, इंपोर्ट में भी कमी आई और एक्सपोर्ट में भी कमी आई। 23-24 वाले एक्सपोर्ट में तो कमी आई रही है। तो कहने का मतलब है, अब आगे देखिए इन्होंने क्या बोला है, इन द फर्स्ट 4 मंथ, अगर पहले शुरुआत के 4 महीने की बात करें of the fiscal, about half decline, जिसमें आधे की कमी आई इन आउटगोइंग शिपमेंट, जो बाहर भेजा जाता है सामान उसमें क्या है, कमी आई है, ठीक है। कितनी, पिछले 4 महीनों में आधे की कमी आ गई, मतलब जो पहले अगर 100% जाता था उसका 50% आ गया। Has been fuelled by the petroleum despite volumes rising 6% as the price fall 27%। क्या हुआ है कि जब से प्राइस 27% कमी हो गई है, ठीक है, पेट्रोलियम, लेकिन और इन्होंने क्या बोला, पेट्रोलियम के अलावा भी इन चीज़ों की, कुछ चीज़ों की बढ़ोतरी हुई है। अगर कुछ चीज़ों की कमी आई है तो कुछ चीज़ों की क्या हुई है, बढ़ोतरी हुई है। Despite volume rising 6% as price fell 20%, ठीक है, 27%। अब मैं क्या करता हूँ, ये सेंटेंस हाईलाइट करता हूँ। इन्होंने क्या बोलने की कोशिश की है, दिस मे चेंज, ये चेंज हो सकता है if global oil price which cross 90 dollar पर बैरल, यानी कि अगर ये बदलाव कब होगा कि चेंज हो सकता है जब कीमतें कितनी हो जाए, 90 पर डॉलर, 90 डॉलर पर बैरल हो जाए। Over the past week for the first time since November 2022, कि कीमतें कब बदली हुई हैं, क्योंकि इन्होंने बोला है कि 90 रुपये पर डॉलर के हिसाब से बदलाव आया पिछले वीक फर्स्ट टाइम 2022 से लेकर के अब तक, यानी कि जो पेट्रोल या फिर जो क्रूड ऑयल होता है उसका कीमत बढ़ चुकी है। स्टे एलिवेटेड, और अभी भी क्या हुआ, बढ़ती हुई जा रही हैं। एक्सपोर्ट वॉल्यूम जो है of as many as 13 major items की बात करूं रोज़ बड़े हैं बिटवीन अप्रैल टू जुलाई, कि बहुत जो 13 आइटम है उनकी कीमतें बढ़ गई हैं अप्रैल से जुलाई तक। But their volume had decline, उनकी जो वॉल्यूम है उसमें एकदम से जो टोटल वॉल्यूम है वो कम होता चल जा गया है, क्योंकि लोग हम खरीद नहीं पा रहे हैं, क्योंकि कीमतें हमने भी बढ़ा दी यहाँ पे, ओइंग टू लोअर प्राइस, ठीक है, क्योंकि यहाँ तो बढ़ गई हैं लेकिन बाहर क्या है, कमी आई है।
देखिए अब ये सही समझने की कोशिश कीजिए। इन्होंने बोला है कि, कि export volume as many as thirteen major items rose, वो उनकी जो एक्सपोर्ट है वॉल्यूम तेरह आइटम के बढ़े हुए हैं। देखिए ये कहना क्या चाह रहे हैं, इसे दोबारा समझने की कोशिश की कि जो एक्सपोर्ट आइटम है, ठीक है, उनकी जो वॉल्यूम है वो तेरह आइटम्स ऐसे थे, ठीक है, उनकी वॉल्यूम बढ़ा, यानी कि उसमें फ़ायदा हुआ, इजाफा हुआ, ठीक है, कब, अप्रैल से जुलाई तक। लेकिन their volume had decline owing to lower price, लेकिन बाद में क्या हुआ, ओवरऑल वॉल्यूम अगर देखा जाए तो उसमें डिक्लाइन ही आया, कमी आई। क्यों? क्योंकि लोअर प्राइस, प्राइसेस की वजह से। हो सकता है बाहर कीमतें सस्ती हों, हमारे यहाँ पे महंगी हो, इसलिए क्या हो, वो कीमतें मतलब ओवरऑल क्या हुआ, घाटा हुआ हमें उन चीज़ों में, तेरह जो आइटम थे। That is a good omen, ये गुड संकेत हो सकता है about demand for the Indian goods, कि गुड इंडियन की जो चीज़ें हैं ना, ठीक है, इंडियन का जो सामान है या गुड्स है उसमें डिमांड आ रही है। अमिड ग्लूम, थोड़ा सा निराशाजनक माहौल में थोड़ी सी अगर डिमांड आ रही है तो ये अच्छी बात है, गुड ओमेन हो सकता है। एंड गवर्नमेंट बिलीफ, गवर्नमेंट विश्वास करती है rising commodity price will be help trade tally, कि अगर बाहर कीमतें बढ़ेंगी चीज़ों की, वस्तुओं की, तो ये हमारे टैली में, हमारे ट्रेड के टैली में क्या हो जाएगा, इजाफा हो जाएगा, फ़ायदा हो जाएगा। मतलब हम, हमारा बिजनेस फिर ज़्यादा अच्छा चलेगा अगर बाहर की कीमतें बढ़ने लगेंगी, ये कहना चाह रहा है। क्लियर? अब देखिए इन्होंने क्या बोला है आगे, but they could also be a double edge sword, वो डबल एज सॉर्ड भी हो सकती है, मतलब दो तरफा तलवार हो सकती है। कैसे? For India as its strategic gambit to import more Russian oil has turn less lucrative, कि अगर हमने ज़्यादा इंपोर्ट किया रशिया का ऑयल तो वो लेस ल्यूक्रेटिव, यानी कि वो हो सकता है कि कम फ़ायदेमंद हो, क्योंकि वहाँ पे जो हम खरीद रहे हैं वो ज़्यादा महंगा हो सकता है या ज़्यादा टैक्स वगैरह हो, इसीलिए तो हमें दूसरे देश से भी यानी कि ख़रीदना चाहिए ऑयल, ठीक है, जिससे कि क्या हो, हम कम कीमत पर बेच सकें। हालांकि स्टिकी इन्फ्लेशन, जो इन्फ्लेशन है वो बदलता रहता है, कुड फर्दर डैम्पेन, ठीक है, जो इन्फ्लेशन है थोड़ा ढीला पड़ सकता है डिमांड, ठीक है, क्योंकि इन्फ्लेशन की वजह से डिमांड क्या हुई, सस्ती हो सकती है, कम हो सकती है, स्पेशली इन द की मार्केट, मुख्य मुख्य मार्केट में, सच एज यूरोपियन की बात करूँ, यूरोपियन यूनियन मार्केट में, which just hike interest rate to record high. इन्होंने बोला है कि इंटरेस्ट रेट मतलब हर चीज़ वहाँ पे क्या हो गई यूरोपियन यूनियन में या उनके जो देश हैं, क्या ज़्यादा चीज़, हर चीज़ महंगी हो चुकी है। क्लियर? इन्होंने क्या बोला है, हर चीज़ महंगी हो चुकी है।
आगे इन्होंने क्या बोला है, आगे देखिए, inflation heated in the United States last month, कि पिछले महीने अमेरिका में भी क्या हुआ, महँगाई बढ़ी थी, but not enough yet to dent the festival demand, लेकिन इतनी नहीं बढ़ी थी कि जिससे कि फेस्टिवल डिमांड पे क्या हो, कोई चोट पहुँचे, ठीक है, यानी कि फेस्टिवल डिमांड कमी आए, ऐसा नहीं हुआ, बढ़ी लेकिन लोगों ने मैनेज हो गई वहाँ पे। That may left lift order book books in coming month. देखिए इसलिए हम कह सकते हैं कि आगे फेस्टिवल वाले महीने हैं तो हो सकता है कि आगे जो है वो उठ जाए क्या ऑर्डर, यानी कि अगले आने वाले महीने में दीपावली आएगी, अब थोड़ा सा फेस्टिवल आने वाले हैं, नवरात्रि आने वाले हैं, तो हो सकता है ऑर्डर ज़्यादा आने लगे, ठीक है, डिमांड बढ़ जाए, लोग चीज़ें खरीदने लगे ज़्यादा से ज़्यादा इंडिया की, जिससे कि फ़ायदा होगा। आगे इन्होंने बोला है इंजीनियरिंग गुड्स की बात करूं, which account for quarter of India export, जो कि इंडिया के एक्सपोर्ट का वन फोर्थ है, क्लॉक्ड देयर फर्स्ट अपस्टिक, यानी कि उसमें पहली बार इजाफा हुआ, अपस्टिक का मतलब वृद्धि हुई, आफ्टर एट मंथ इन अगस्त, आठ महीने के बाद अगस्त के महीने में थोड़ा सा इजाफा हुआ, बढ़ोतरी हुई, अपस्टिक का मतलब बढ़ोतरी, with the half of the fourteen key segment of the export growing, कि अगर हम देखें चौदह कुछ ऐसे सेगमेंट है एक्सपोर्ट के जो कि ग्रो हो रहे हैं, best performing in the nine month, जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है पिछले नौ महीने में। इज वेलकम साइन, ये बहुत अच्छा साइन हो सकता है अगर उन्होंने चौदह ऐसे सेगमेंट है या चौदह ऐसे की वस्तुएँ हो सकती हैं जो ज़्यादा खरीदी जा रही हैं, तो अच्छा परफॉर्मेंस दिया है उन्होंने। India needs to do all, India को बहुत सारी चीज़ करने की ज़रूरत है, ठीक है। It can the nurture the precious green shoots and export, support export, कि उन सारी चीज़ों को करने की ज़रूरत है, उन चीज़ों को नर्चर करने की ज़रूरत है, ठीक है, जो कि प्रीशियस ग्रीन शूट्स जो कि बढ़ाए किस चीज़ को सपोर्ट करे या बढ़ाए किस चीज़ को, हमारे एक्सपोर्टर को, ठीक है, सपोर्ट करे थोड़ा सा, हमारे नर्चर करे हमारे एक्सपोर्टर्स को और हमारे एक्सपोर्ट को क्या कर दे, बढ़ा दे, ठीक है। इस चीज़ को करने की ज़रूरत है इंडिया को। अब देखते हैं, ये तो मार्केट है, रिजिलियंट मार्केट है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो आने वाले मंथ में फ़ायदा होगा डेफिनेटली, भले ये भी घाटा चल रहा है। तो ये था आज का एडिटोरियल, एडिटोरियल जो आई थिंक सो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। और बाकी जो क्वेश्चंस हैं वो आप ज़रूर सॉल्व किया करो, मैं कम्युनिटी में डालूँगा, तो अब तक और इसे सॉल्व कीजिए, ठीक है ना। तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.